नमस्कार मित्रों, gurukul की व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र आप लोगों के सामने एक बार फिर से मृच्छकटिकम को लेकर के उपस्थित हूँ। मृच्छकटिकम के षष्ठ अंक का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं और उसी अध्ययन के अंतर्गत हम उस जगह पहुँचे हैं जहाँ जो आर्यक है वह जेल तोड़ करके भाग चुका है। पूरे नगर में एक अव्यवस्था का माहौल है, लोग परेशान हैं, राजा के जो सुरक्षाकर्मी हैं वे सावधान हो चुके हैं इस जेल को तोड़ करके भागने वाले कैदी आर्यक को पकड़ने के लिए। और उसी क्रम में दो प्रमुख जो सुरक्षाकर्मी हैं, जिसका नाम है चंदनक और वीरक, वे <clears throat> राज्य के प्रमुख स्थल पर खड़े हैं और आने जाने वाली गाड़ियाँ या आने जाने वाले लोग उन सब के ऊपर में नजरें रख रहे हैं। साथ ही इसके साथ हम ये भी देखते हैं कि चूँकि ऐसा प्रतीत तो होता है कि ये दोनों सुरक्षा कर्मियों में उच्च पद के सुरक्षाकर्मी होंगे, इसलिए वे अपने से नीचे के लोगों को आदेश भी देते हैं कि सावधान हो जाओ और अलग-अलग चौक पे, चौराहे पे, गलियों के मुहाने पे खड़े हो जाओ और देखो वह जो कैदी है भागने न पाए। वहीं से हम शुरुआत लेते हैं और उस शुरुआत के क्रम में जो वीरक है, वीरक का डायलॉग है, अरे रे, अरे जय जयमान चंदनक मंगल पुष्प भद भद्र प्रमुखा। अब देखें यहाँ पर दो चार नाम है। अरे रे जो संबोधन है, अरे तैयार हो जाओ, कहाँ हो, क्या हो, जिस तरह से हम उद्घोष करते हैं लोगों को बुलाने के लिए, लोगों को तैयार करने के लिए, तो उसी लेवल में ये संवाद है और कहते हैं जय एक व्यक्ति का नाम होगा, जयमान दूसरा है, चंदनक तीसरा है, मंगल चौथा है, पुष्पभद्र प्रमुखा आदि, यानी ऐसे जो कुछ सुरक्षा कर्मी हैं उनको नाम लेकर के ये सावधान करते हैं और कहते हैं किम स्थविश्रब्धा, अरे तुम लोग शांत क्यों खड़े हो, तुम लोग चुपचाप खड़े हो, क्यों खड़े हो, ये देखो स गोपाल दारको बद्ध, ये जो गोपाल दारक बद्ध, जो गोपाल दारक है अर्थात जो कि जेल में कैद था, गोपाल दारक है यानी ग्वाले का बेटा, जो जेल में बंधा हुआ है, भित्वा समम व्रजति नरपति हृदयम च बंधनम चापि। वह क्या है कि नरपति हृदयम, अर्थात राजा के दिल और बंधन, यानी जो कैद, उन दोनों को तोड़ करके भागा जा रहा है। सावधान हो जाओ तुम लोग तुम लोग चुपचाप शांतिपूर्वक तुम लोगों को खड़े नहीं होना है। ये देखो कि जेल का जो एक सबसे भयावह कैदी है, वह कैदी जो जेल तोड़ करके भाग रहा है। लेकिन बड़ा सुंदर प्रयोग है नरपति हृदयम और बंधनम। बंधनम तो स्पष्ट है कि कारागार को, कैद को तोड़ करके, जेल तोड़ करके। लेकिन प्रमुख विषय है नरपति हृदयम, राजा के हृदय को तोड़ करके। इसका यह मतलब नहीं है कि इस व्यक्ति ने राजा के ऊपर में कोई शारीरिक आघात किया है और राजा के दिल को तोड़ दिया है, नहीं। वस्तुतः मनुष्य का प्राण बचा होता है हृदय में। और इनको किसी ने कहा था, राजा की भविष्यवाणी, ज्योतिषियों की भविष्यवाणी हुई थी कि इनके जो पतन का कारण होगा, इनकी मृत्यु का जो कारण होगा वो आर्यक है। तो उस आर्यक को उन्होंने पकड़ के जेल में डाल दिया। अब जेल तोड़ करके यह पुनः भागा है तो मानो राजा का दिल टूट गया कि अब मेरे ऊपर ये आक्रमण करेगा और मेरी मौत निश्चित है, मेरी तख्ता पलट पलट निश्चित है। इसलिए शब्द है नरपति हृदयम च भित्वा। फिर कहता है आगे वही वीरक, अरे पुरस्तात प्रतोली द्वारे तिष्ठत्वम। अब एक एक को वो असाइन करेगा वर्क, यानी इससे ऐसा प्रतीत होता है कि ये जितने भी सुरक्षाकर्मी हैं, इन सुरक्षाकर्मियों में वीरक जो है वो प्रधान सुरक्षाकर्मी है। क्यों? क्योंकि वो आदेश दे रहा है, कह रहा है पुरस्तात प्रतोली द्वारे, जो प्रतोली द्वार है यानी गलियों का जो मुहाना है, गली का जो एंट्री पॉइंट है, उसके आगे तिष्ठत्वम, तुम उसके सामने खड़े हो जाओ। त्वमपि पश्चिमे, तुम पश्चिम दिशा की ओर चले जाओ। त्वमपि दक्षिणे, तुम दक्षिण की ओर चले जाओ। और त्वमपि उत्तरे, तुम उत्तर दिशा की ओर चले जाओ। अब देखिए एक एक का नाम होगा, उन नामों के साथ वो सबको अपॉइंट कर रहे हैं कि ईस्ट साइड की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो तुम्हारी है कि तुम उस गेट पे तुम खड़े रहना, वेस्ट में तुम खड़े रहना, नॉर्थ में तुम खड़े रहना, साउथ में तुम खड़े रहना, ताकि वह कैदी, वह बंदी भाग ना पाए। सोप्येष प्राकार खंड, और ये जो है एक जो है इस प्राकार खंड, प्राकार कहते हैं चार दीवारी को, दीवाल को, तो उसके किनारे, उसके पास तुम खड़े हो जाओ। और एनम अधिरुह्य चंदनेन समम गत्वा अवलोकयामी। अर्थात मैं इस चाहार दीवारी के ऊपर अब खड़ा होकर के, इस किले के ऊपर खड़ा होकर के, इस परकोटे के ऊपर खड़ा होकर के चंदनक के साथ, चंदन के न समम, चंदनक के साथ गत्वा जाकर के अवलोकयामी। अर्थात मैं ऊंचाई से पूरे इस नगर के अन्य जितने भी जगह है उनकी मैं निरीक्षण कर रहा हूँ उसका। ए ही चंदनक, ए ही चंदनक, आ जाओ आ जाओ, इतस्तावत बुलाता है। अब ये सारे जो ए ही ए ही या इतस्तावत, ये सब सारे क्या है ना कि एक जो Sanskrit नाट्य परंपरा है उसमें लोगों को बुलाने के लिए ये एक प्रकार का मुहावरेदार प्रयोग होता है, जिनको एक्टर अपने अंदाज से उसको संवाद के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत करता है। चंदनक आता है, उससे पहले ब्रैकेट में आप देखेंगे कि प्रविश्य है, संभ्रांत है, अर्थात हड़बड़ाया हुआ आता है। हड़बड़ाहट क्यों? क्योंकि स्वाभाविक है कि जब जेल तोड़ करके कोई बहुत बड़ा नामी इनामी कैदी जेली जो जो बंदी है, जब जेल तोड़ करके भागता है तो पूरे राज्य की जो सुरक्षा व्यवस्था है, पूरे नगर की सुरक्षा व्यवस्था वो चरमरा जाती है। रोड ब्लॉक हो जाते हैं, गली चौराहे बंद कर दिए जाते हैं, केवल और केवल सुरक्षाकर्मी रोड पे दौड़ रहे होते हैं। तो इसलिए ये सारी की सारी घबराहट है और वो घबराया हुआ, हड़बड़ाया हुआ आता है। चंदनक कहता है, अरे रे वीरक, विशल्य, भीमांगद, दंडकाल, दंडशूर प्रमुखा। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि यह भी एक गुल्म का प्रधान होगा, यानी एक पक्ष का प्रधान वीरक, क्योंकि उन्होंने अपने अधीन रहने वाले सुरक्षा कर्मियों का नाम लिया है जय जय माल आदि करके, पुष्पभद्र आदि, और चंदनक भी अपने अधीन रहने वाले जो सुरक्षा कर्मी हैं उनका नाम ले रहा है और नाम है वीरक विशल्य, भीमांगद, दंडकाल, दंडशूर आदि ये नाम हैं उस काल के या इस नाटक के परिकल्पित सुरक्षा कर्मियों के। इनका भी है कि आगच्छत विश्वस्ताह, भाई विश्वास पूर्वक आओ, डरो मत, पूरे आत्मविश्वास के साथ आओ। त्वरितम यतध्वम, जल्दी करो, शीघ्र करो, लघु कुरुत, जितना भी जल्दी हो सकता है करो, लग जाओ, अपनी अपनी जगह पे तैनात हो जाओ। लक्ष्मीर्येन न राज्ञः प्रभवति गोत्रांतरम गंतुम, अर्थात तुम सारे लोग ऐसा उपाय करो येन जिससे न राज्ञः लक्ष्मी, अर्थात जो राजा की लक्ष्मी है, यानी ये जो राज्य सत्ता है, राज्य प्रशासन है, राज्य का जो अधिकार है, अर्थात वह पालक नाम का जो राजा है, गोत्रांतरम गंतुम न प्रभवती, ताकि किसी भिन्न गोत्र में न चला जाए। अर्थात आज राजा है, कल वो प्रजा न बन जाए, अर्थात उसके हाथ से राज्य की सत्ता छीन ना जाए।
ऐसा कोई उपाय करो, अर्थात राजा की सुरक्षा में, राजा की सुरक्षा व्यवस्था में, नगर और राज्य की सुरक्षा व्यवस्था में सारे के सारे लोग तैयार हो जाओ। अपिच, और भी ध्यान से सुन लो, उद्यानेषु सभाषु च मार्गे नगर्यामापणे घोषे तम तम अन्वेषयत्वरितम शंका वा जायते यत्र। कह रहा है उद्यानों में यानी बाग बगीचे में, <clears throat> सभाओं में, मार्गे रास्ते में, रास्ते में, नगरियाम नगरी में, आपणे बाजार में, घोषे ऐसे जो अहीरों की बस्ती है जहाँ पर वो छिप सकता है, ऐसी अहीरों अहीरों की बस्ती में, तम तम अन्वेषयत, उन उन लोगों का तुम छानबीन करो, त्वरितम शीघ्र शंका व जायते यत्र, जहाँ जहाँ शंका हो रही हो, अर्थात जहाँ कहीं भी शंका का कोई भी एक स्थल है, उन सारी जगहों को जाकर के छान मारो, उन सारी जगहों को जाकर के चुन लो, देख लो कि कहीं वहाँ तो नहीं छिपा हुआ वो कैदी। और नाम लिया है कि वो बगीचे में हो सकता है, वो किसी सभा में हो सकता है, किसी रास्ते में चल रहा हो, किसी नगर में छिपा हो, तो किसी बाजार में घुसा हो, और नहीं तो वो अहीरों की बस्ती में कहीं छिपा हो। मतलब ये सबका ये है कि आज हो या कल हो, सुरक्षा व्यवस्था और उस सुरक्षा व्यवस्था की संभावनाएँ सदैव एक समान होती है। इस जगह पर भी देखेंगे उन सारी जगहों की चर्चा हमारे सामने कर दी गई है जहाँ पर कोई भी कैदी छिप करके अपना वेश बदल करके रह सकता है, छिप सकता है। फिर कहता है चंदनक, <clears throat> रे रे वीरक, अरे वीर, अरे सॉरी वीरक, वीरक जो नाम है, इससे पहले जो पहला जो सुरक्षाकर्मी था उसका नाम वीरक है, दूसरा सुरक्षाकर्मी ये चंदनक है। और जितनी भी सुरक्षा कर्मियों के नाम लिए गए हैं वे सुरक्षाकर्मी गौण चरित्र हैं, मंच पर दिखने वाले संवाद बोलने वाले पात्र नहीं हैं। संवाद बोलने वाले जो सुरक्षाकर्मी हैं ये यही दोनों हैं, जिनमें एक का नाम है वीरक और दूसरे का नाम है चंदनक। और चूँकि चंदनक का संवाद चल रहा है इसलिए चंदनक वीरक को संबोधित करते हुए कहता है कि किंग किंग दर्शयसि भणसि तावद विश्रब्धम, कि क्या क्या देख रहे हो या क्या क्या दिखा रहे हो। भणसि तावद विश्रब्धम, उनको क्या है, विश्वास पूर्वक कहो, विश्वास पूर्वक बोलो। भित्वा च बंधनकम कह स गोपाल दारकम हरति, और देखो कि जो बंधनकम भित्वा, जो बंधनक कारागार को तोड़ करके कौन वह गोपाल का बेटा जो है उसको पकड़ता है। मतलब सबको पूरी तरह से कह दो, विश्वास पूर्वक कह दो कि तुम में से कौन ऐसा है जो उस कैद को तोड़ करके भागे हुए कैदी गोपाल दारक अर्थात ग्वाले का बेटा उसको पकड़ता है, उसको कैच करता है। मतलब एक तरह का ऐसा लग रहा है कि इंसेंटिव तो नहीं कहेंगे डायरेक्ट, लेकिन हम लोग भी आपस में खेलते हैं, बोलते हैं, कहते हैं कि कौन है ऐसा जो ये काम करेगा। तो इस तरह से लोगों में विश्वास जगाओ कि तुम लोगों में कौन ऐसा है कि ये गोपाल क्या जो दारक है अर्थात जो आर्यक है उसको पकड़ लेगा। और फिर कहता है कस्याष्टमो दिनकरः कस्य चतुर्थश्च वर्तते चंद्रः षष्ठश्च भार्गव ग्रहो भूमिसुतः पंचमः कस्य भणकस्य जन्म षष्ठो जीवो नवमस्तथैव सुरसुतः जीवति चंदन के कह स गोपाल दारकम हरति। अब देखिए दो तीन बातें हैं, <clears throat> बड़ी अच्छी और प्रमुख बातें हैं। लोक व्यवहार में, बोलचाल में भी हम अपने ज्ञान विज्ञान की बातों को अत्यंत सरलता से बोलते चले जाते हैं। ये जो नवा और दसवां पद्य है, ये विशुद्ध इस नाटककार के ज्योतिष के ज्ञान का बोधक है, क्योंकि पहले हम इसके निहितार्थ को समझते हैं। कहते हैं कि किसका सूर्य आठवें स्थान पर है, किसका चंद्रमा चतुर्थ चतुर्थ स्थान पर है, और किसका बृहस्पति ग्रह जो है वह छठे स्थान पर है, किसका मंगल ग्रह जो है वो पांचवें स्थान पर है, और किसका बृहस्पति जो है वह छठे स्थान पर है, और किसका शनि जो है वो नवमें स्थान पर है। अब ये क्या मतलब हुआ, पहले इसको समझिए। ये एक प्रकार का धमकी है, ये एक प्रकार का कह सकते हैं कि आ, आ, ये एक धमकी के रूप में लेके चलिए कि जिस व्यक्ति ने उस गोपाल दारक को छिपाया है वह कौन ऐसा है। अब एक एक चीज को समझते हैं पहले कि शब्द है दिनकर, दिनकर यानी सूर्य, चंद्र स्पष्ट है चंद्रमा, भार्गव ग्रह का मतलब है यहां पर शुक्र, शुक्र ग्रह, भूमि सुतः यानी पृथ्वी का बेटा अर्थात मंगल ग्रह, जीवः यानी बृहस्पति और सूर्य सुतः यानी शनि ग्रह है यहां पर। अब इसका क्या मतलब है कि देखिए ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से जो ज्योतिष विद्या है उनमें ग्रहों की अवस्थिति को लेकर के मनुष्य के भाग्य, मनुष्य के कर्म, मनुष्य के जीवन का लेखा जोखा किया जाता है।
अर्थात अमुक व्यक्ति का अमुक ग्रह यदि उस पर्टिकुलर दिन में अमुक स्थान पर हो तो या तो शुभ होगा या अशुभ होगा। लेकिन यहाँ जिस प्रकार से प्रसंग में जिस प्रकार से इनका प्रयोग किया गया है, वो निस्संदेह शुभ नहीं है, ये अशुभ की बात है। और हम उस अशुभ को देखते हैं जो चौथी पंक्ति है, जहाँ पर लिखा है, जीवती चंदन के, अर्थात चंदनक के जीवित रहने पर कौन है जो गोपाल दारक, अर्थात उस आर्यक का अपहरण कर लेगा, अर्थात उस आर्यक को बचा लेगा। यानी जब तक मैं चंदनक हूँ, तब तक कोई गोपाल दारक का बचा नहीं बचा नहीं सकता। और जो बचाएगा, या तो उसका सूर्य आठवें स्थान पर है, या चंद्रमा चौथे स्थान पर है, या शुक्र छठे स्थान पर है, या मंगल पाँचवें स्थान पर है, या बृहस्पति जो है छठे स्थान पर है, और या नहीं तो शनि उसका नवें स्थान पर है। प्रश्न रहता है कि इन स्थानों पर होने से स्थितियाँ क्या बनती बिगड़ती है। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि सूर्य आठवें स्थान पर हो तो वह मरण का सूचक होता है, मृत्यु का सूचक होता है। यदि चंद्रमा चौथे स्थान पर हो तो वो कुक्षि रोग, यानी पेट के रोग का वह संकेतक होता है। यदि शुक्र छठे स्थान पर हो तो वह विनाश का कारण बनता है, और यदि मंगल ग्रह पाँचवें स्थान पर हो तो उसमें भीषण क्षति होती है। इसी प्रकार अगर बृहस्पति यदि छठे स्थान पर हो तो उसमें आप यूँ समझें कि शत्रु की वृद्धि होती है, आपके शत्रु का उदय होता है, और यदि शनि नवमें स्थान पर है तो धन हानि, धन नाश का संशय होता है। तो इस प्रकार हम इसका अर्थ लेंगे कि भाई किसकी मौत आ गई, कौन अपना विनाश चाहता है, कौन अपना धन नाश करवाना चाहता है, कौन अपना शत्रु बनाना चाहता है, कौन अपनी क्षति चाहता है, आदि इस प्रकार के भावों से युक्त होकर के वो व्यक्ति जो अपनी मौत को बुला रहा है वो गोपाल दारक आर्यक का अपहरण कर लेगा। एक प्रकार से यदि किसी ने गोपाल दारक को बचाया है, यदि किसी ने गोपाल दारक को छिपा करके रखा है, यदि किसी ने गोपाल दारक की सहायता की है तो उनकी मौत निश्चित है, अन्यथा इमीडिएटली उस गोपाल दारक को अधीन करो, मेरे हाथ में करो। ये चंदनक का स्टेटमेंट है।
वीरक जो कि हमने पहले ही देख रखा है, अब वह वीरक चंदनक की बात को आगे बढ़ाएगा, चंदनक की बात की चर्चा करेगा। भट्ट चंदनक, भट्ट चंदनक, भट्ट है, भट्ट नहीं, भट्ट यानी सेना, अरे ओ सेनापति या सेना चंदनक, अपहरति कोपि त्वरितम चंदनक शपे तव हृदयेन यथार्थोदित दिनकरे गोपाल दारक खुटितः। कहता है कि चंदनक मैं तुम्हारे आ, तुम्हारी सौगंध लेकर के कहता हूँ, शपे तव हृदयेन, हृदय से तुम्हारी सौगंध लेकर के कहता हूँ कि त्वरितम कोपि अपहरति, कि शीघ्र ही कोई इसको बचा सकता है, यथार्थोदित दिन करे गोपाल दारक खुटिता। मतलब ये जो गोपाल का दारक है, ये गोपाल दारक खुटिता, दुष्ट गोपाल दारक कोपि त्वरितम अपहरति। मतलब एक प्रकार से ये सावधानी की ओर, सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करने की ओर, अपने मन में उत्पन्न होने वाले संशय की ओर इशारा है। और उसे इशारे के क्रम में ये कहता है कि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इस गोपाल दारक को किसी ने बचा लिया है या कोई बचाने का प्रयास करता है। चेठ यातम गावो यातम, अब बैलगाड़ी आदि रोड पे जो चल रही है उसको एक एक बैलगाड़ी को चेक करते हुए और कहता होगा कि आगे बढ़ो आगे बढ़ो, तो अरे वो बैलगाड़ी वाले आगे बढ़ो आगे बढ़ो। चंदनक देख करके कि उसी में से किसी एक बैलगाड़ी को देख करके, अरे रे रे पश्य पश्य, अरे देखो देखो, अपवारितम प्रवहणम व्रजति मध्येन राजमार्गस्य एतत् तावत् विचारय कस्य कुत्र प्रेषितम प्रवहणमिति। भाई देखो, अपवारितम प्रवहणम, वो प्रवहन यानी वो बैलगाड़ी जो अपवारित है, कवर्ड अप है, वो जो राजमार्गस्य मध्येन व्रजति, अर्थात राजमार्ग के बीच से जो बैलगाड़ियाँ चल रही हैं, उनके विषय में विचार करो, एतत् तावत विचार है, उसके विषय में विचार करो कि वो कस्य, अर्थात ये किसकी गाड़ी है, कुत्र प्रेषितम प्रवहणमितम मिति, और वो गाड़ी कहाँ जा रही है। स्वाभाविक है, हमारे आपका भी जब कभी किसी बहाने गाड़ी की चेकिंग होती है तो वो पूछ ही लेते हैं, भाई कहाँ जा रहे हो, कहाँ से आ रहे हो, क्या काम है, इतनी रात को यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो इस प्रकार से ये जो एक, एक, एक क्वेरी है, जो एक प्रकार से इंस्पेक्शन के तहत जो प्रश्न पूछे जाते हैं, चंदनक उसकी ओर इशारा कर रहा है कि इस रास्ते से, इस राजमार्ग से निकलने वाली जितनी भी गाड़ियाँ हैं, उस गाड़ियों को चेक करो कि ये गाड़ी किसकी है और ये गाड़ी कहाँ जा रही है, किसने इस गाड़ी को भेजा है।
वीरक अवलोक्य कहते हैं, अरे प्रवहण वाहक, मा तावदे तत्प्रवहणम वाहे, कस्य तत्प्रवहणम, को वा रूढ़ कुत्र वा व्रजति। अब इसी बीच वीरक क्या होता है कि उन्हीं में से एक गाड़ी को कहता, पकड़ता है और गाड़ी के जो चालक है, जो यान चालक है, उसके लिए शब्द आया है प्रवहण वाहक। अरे प्रवहण वाहक, अरे और गाड़ीवान, मा तावदे तत् प्रवहणम वाहे, अरे इस तरह से इस गाड़ी को मत चलाओ, मत खींचो, पहले यह बताओ कि कस्येतत् प्रवहणम, ये गाड़ी किसकी है। जैसा भी शुरू में था कि विचार करो कि कस्य और कुत्र, कोवा इहारूढ़, इसमें कौन बैठा है, और कुत्र वा व्रजति, किधर की ओर जा रहे हो, कहां जा रहे हो। स्वाभाविक प्रश्न, स्वाभाविक जिज्ञासा और एक नेचुरल चेकिंग जो होती है उसके लिए यह प्रश्न है। गाड़ीवान से पूछा जा रहा है। नेचुरली जब भी कभी कोई समस्या आती है तो उसमें पहला व्यक्ति जो पकड़े जाने वाला होता है वह गाड़ीवान होता है। बाद में गाड़ी में कौन बैठा है उसकी चर्चा होती है, अर्थात जो गाड़ी चला रहा है उसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। इसीलिए गाड़ीवान को पकड़ करके पूछ रहा है, गाड़ी पे बैठा कौन है उसको नहीं पूछ रहा है कि ये बता कि कहां ये गाड़ी ले जा रहे हो, किसकी ये गाड़ी है, कौन इस गाड़ी में बैठा है, कहां जा रहे हो तुम लोग। चेट कहता है, अर्थात उस पर जो एक गाड़ी वाला था उसको कहता है, एतत् खलु प्रवहणम आर्य चारु दत्तस्य। चेट कहता है, बड़ी पोलाइटली जवाब देता है कि ये जो गाड़ी है यह गाड़ी आर्य चारु दत्त की गाड़ी है। इहार्या वसंत सेना रूढ़ा, और इसमें जो है आर्या वसंत सेना बैठी हुई है। पुष्पकरंडकम जीर्णोद्यानम क्रीडितुम चारुदत्तस्य नीयते। अब चारुदत्त की ये गाड़ी है तो वो चारुदत्त के पास वसंत सेना ले जाई जा रही है, यानी जो पुष्पकरंडक जीर्णोद्यान है, जो पुराना पुष्पकरंडक नाम का जो पुराना बगीचा है, उस बगीचे में खेलने के लिए, प्रणय व्यवहार के लिए यह गाड़ी जो है वसंत सेना को ले जा रही है। वीरक चंदन के पास जाकर के कहता है, एष प्रवहण वाहको भणति आर्य चारुदत्तस्य प्रवहणम वसंत सेना रूढ़ा पुष्पकरंडकम जीर्णोद्यानम नीयते। वो चंदन के पास जाकर के कहता है कि भाई देखो कि ये जो गाड़ी है, इस गाड़ी में वसंत सेना बैठी हुई है, ये गाड़ी चंद चारुदत्त की है और वो गाड़ी जो है वसंत सेना को लेकर के पुष्पकरंडक जीर्णोद्यान की ओर ले जा रही है। तो चंदनक कहता है कि तदगच्छतु, तो ठीक है गाड़ी को जाने दो।
वसंत सेना बैठी है, चारुदत्त के पास ले जा रही है, चारुदत्त की ये गाड़ी है, पुष्पकरंडक उद्यान की ओर जा रहा है, तो सारी इंक्वायरी हो गई। इसलिए चंदनक कहता है कि भाई ठीक है तो ले जाने दो, गाड़ी को आगे बढ़ाओ। वीरक प्रश्न कहता है कि अनवलोकित एव, मतलब बिना चेक किए हुए ही, भाई कम से कम देख तो लो। वीरक कहता है कि देख तो लो कि इसमें वसंत सेना बैठी है कि कोई और बैठा है, गाड़ीवान कहीं झूठ तो नहीं बोल रहा है, सही में उसकी गाड़ी है कि नहीं। तो चंदनक कहता है हाँ और क्या, अगर ये चारुदत्त की गाड़ी है और उसमें वसंत सेना बैठी है तो फिर उसमें देखने की जरूरत ही क्या है। तो वीरक कहता है कस्य प्रत्ययेन, पूछ लेता है कि भाई किसके विश्वास पे हम इस गाड़ी को बिना देखे छोड़ दें। चंदनक कहता है आर्य चारुदत्तस्य, भाई आर्य चारुदत्त का इसने नाम लिया तो आर्य चारुदत्त के विश्वास से हम इस गाड़ी को छोड़ देते हैं, इसमें हमें देखना क्या, इंस्पेक्शन क्या करना, हमें छानबीन क्या करनी। वीरक कहता है कहा आर्य चारुदत्त कावा वसंत सेना ये ना ये न अनवलोकित ब्रजति। अरे भाई ये चारुदत्त होता कौन है, कौन है ये चारुदत्त और वो कौन वसंत सेना है? भाई जिनको बिना देखे ही तुम कह रहे हो कि गाड़ी को ले जाने दो। चंदनक कहता है अरे आर्य चारुदत्तम न जानासि, क्या तुम आर्य चारुदत्त को नहीं जानते? नवा वसंत सेनाम और ना ही वसंत सेना को। यद्यार्य चारुदत्तम वसंत सेनाम वा न जानासि तदा गगने ज्योत्स्ना सहितम चंद्रमपि त्वं न जानासि। चंदनक का विश्वास देखिए, चंदनक का एक, एक कह सकते हैं कि एक, एक सर्टेन फॉर अ मोमेंट जो एक पक्षपात है, एक जो बायस्ड एक डिसीजन, डिसीजन कह लें या कंक्लूजन कह लें, वो छूटते ही दे रहा है कि अरे आर्य चारुदत्त को कौन नहीं जानता, कौन वसंत सेना को नहीं जानता, और जो नहीं जानता चारुदत्त को और वसंत सेना को, वो मानो आकाश में रहने वाली चंद्रमा को, जो ज्योत्सना सहित चंद्रमा है, अर्थात जिस चंद्रमा की चांदनी है, उसके बिना जानता है, नहीं जानता है, ये दुख का विषय है। यानी जिस प्रकार चांदनी वाले चंद्रमा को हम बखूबी पहचानते हैं, उसी प्रकार हम वसंत सेना सहित चारुदत्त को जानते हैं। दोनों निष्कलंक है, ये भी निष्कलंक है, वो भी निष्कलंक है, इसलिए दोनों को जाने दिया जाना चाहिए। मित्रों, इसको हम आगे भी अपने व्याख्यान में प्रस्तुत करेंगे। अभी आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।